Welcome to speed earning dot com. Intraday trading या ऑनलाइन trading आप stock market में करें, commodity मार्केट में करें या फॉरेक्स करेंसी मार्केट में करें, इसमें बड़े बड़े लॉसेज हुए हैं लोगों के, जो भी बिगिनर्स हैं उनके खास तौर पे सबसे ज़्यादा। तो उसका सबसे बड़ा कारण क्या है? जब हम इस चीज़ की पड़ताल करते हैं, इस बारे में हम विचार करते हैं, तो हमको पता लगता है कि सबसे बड़ा कारण है मार्जिन trading. मार्जिन trading क्या होता है? मार्जिन trading मीन्स आप एक छोटा सा अमाउंट लेते हैं और आपको कई गुना ट्रेड करने की फैसिलिटी मिलती है। आपके पास पचास हज़ार रुपये कैपिटल है तो कोई ब्रोकर आपको दो लाख रुपए ट्रेड करने की फैसिलिटी दे रहा है, कोई आपको पाँच लाख रुपए का ट्रेड करने की फैसिलिटी कर रहा दे रहा है, मतलब दस गुना मार्जिन दे रहा है। कई सारे ब्रोकर तो बीस गुना या चालीस गुना मार्जिन भी देते हैं। तो मार्जिन एक फैसिलिटी है और वो कोई गलत इरादे से नहीं दिया जा रहा है, लेकिन अगर इस्तेमाल करना नहीं आ रहा है एक बिगिनर को तो उसके लिए बहुत बड़ा नुकसान बन जाएगा। तो आप समझें कि पचास हज़ार रुपया मेरे पास है और मुझे कोई दस गुना मार्जिन दे दे, मैं पाँच लाख का ट्रेड लेके बैठा हूँ और बाजार में गिरावट हो जाए और पाँच परसेंट मेरा स्टॉक नीचे आ जाए, या commodity में एक दिन वो दो तीन परसेंट गिर के अगले दो दिन में दो तीन परसेंट और नीचे गिर जाए, पाँच परसेंट अगर नीचे चली जाती है मेरी पोजीशन, तो मुझे नुकसान कितना होगा? पाँच लाख का पाँच परसेंट मतलब पच्चीस हज़ार रुपया नुकसान हो गया। मेरा पचास हज़ार में से पच्चीस हज़ार रुपया चला गया एक दिन में। अगर ऐसा होगा तो जाहिर है कि मुझे घबराहट होगी। भाई बड़ा बड़ा मार्जिन लेके ट्रेड करना चाहेगा कौन इंसान? आप बताइए कि अगर कहीं पे खाना रखा हुआ है तो खाने पे देखते ही टूट पड़ेगा कौन इंसान? कौन अपनी प्लेट में पूरा भर लेगा इतना कि ढुलने लगे? ऐसा कौन करेगा जो बहुत भूखा हो? तो जिन लोगों के पास साधनों की कमी होती है, पैसों की कमी होती है, वो पैसा कमाने की बहुत उतावलेपन में रहते हैं और उनको कोई भी इंसान अगर इस तरह की बात कहता है कि आप थोड़ा सा छोटा सा चेक दे दो, हम आपको बहुत बड़ा मार्जिन they देंगे, तो लोग मार्जिन देने वाले ब्रोकर को ढूंढते रहते हैं। उनको लग रहा है मार्जिन जैसे कोई प्रसाद है, कोई लड्डू है, लेकिन ये लड्डू गले में अटकने वाला लड्डू बनेगा अगर आपको चबाना नहीं आता, पचाना नहीं आता। तो मार्जिन trading अगर शुरुआत में आप काम कर रहे हैं, आपको मार्जिन नहीं लेना चाहिए, क्योंकि मेरे पास पचास हज़ार रुपया था, मैं पचास हज़ार के ही स्टॉक लेता और अगर वो पाँच परसेंट भी गिर जाता तो मेरा ढाई हज़ार ख़त्म होता, सैंतालीस हज़ार पाँच सौ मेरे पास, forty seven thousand five hundred मेरे पास होता और उससे मैं धीरे धीरे रिकवर करके वापस फिफ्टी पे आ जाता, फिफ्टी टू पे आ जाता और ये संभावना मुझे दिखाई देती कि हाँ ये आसानी से हो जाएगा। अब जिसके पास पचास हज़ार है उसके पच्चीस हज़ार ख़त्म हो जाएंगे, वो घबराएगा। अब उसको आप किसी भी तरह की समझाइश से कंसोल नहीं कर सकते, घबराहट बनती है।
तो जितने पुराने ट्रेडिशनल ब्रोकर्स थे उन्होंने अच्छे खुल के मार्जिन दिए। और मार्जिन देने में बात क्या है कि कई सारे कारण हैं। पहला कारण तो ये है कि एक कल्चर बन चुका है, तो अगर चार ब्रोकर बहुत मार्जिन दे रहे हैं खुल के और चार बाकी लोग नहीं दे रहे हैं तो कंपटीशन में वो पीछे रह जाएंगे। इसलिए जो भी कल्चर बन जाए, अच्छा या बुरा, वो फिर सस्टेन करता है, वो फैलता रहता है। जैसे हमने इंश्योरेंस एजेंट्स का ऐसा देखा था कि पहले पहली बार का प्रीमियम अपनी जेब से भरने लगे थे, तो ये हालत हो गई थी कि जो सबसे बड़ा कमीशन है वो तो आपको किश्त भरने में निकल जा रहा था। और इस तरीके से मिस सेलिंग की नींव पड़ी, क्योंकि आप अगर किसी को इस तरह से कोई फैसिलिटी दोगे तो आप कहीं और से पैसा निकालोगे या दूसरी तरीके से फ़ायदा उठाओगे जो अल्टीमेटली ग्राहक का नुकसान करेगा लंबे समय में, पर वो क्लाइंट को समझ नहीं आता पहले। तो इंट्राडे के लिए जो ट्रेडिशनल ब्रोकर है उन्होंने दस गुना बीस गुना तक मार्जिन दिया। और एक और चीज़ होती रही जो हमको सुनने में मिलती है कि डब्बा ट्रेडिंग, इलीगल प्लेटफॉर्म थे गांव-गांव में, लोगों ने अपना इनकम टैक्स बचाने के चक्कर में पैन कार्ड बनवाया नहीं। उनको लगा पैन कार्ड बनाते ही हमारे यहाँ पे I T department के लोग आ जाएंगे, तो उन्होंने डब्बे में अपना अकाउंट खुलवा लिया। और कुछ लोग घर से फैमिली से छुप के बीस तीस हज़ार का चेक दे के वहाँ तीस तीस चालीस चालीस लाख की पोजीशन लेके काम कर रहे थे। और डब्बे वाले तो क्या चाहेंगे कि भाई एक आदमी आए और पचास हज़ार लाख रुपया एक दिन में दे के चला जाए तो क्या बुराई है। इलीगल प्लेटफॉर्म में तो जितना आपका नुकसान है वही उनका फायदा है। तो आप ऐसी जगह पे आदमी काम करने पहुंच रहा है जहां आपका खून ही उनकी खुराक है, तो भी हम उसमें काम किए चले जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम कोई लीगल प्लेटफॉर्म पे कायदे से चलना नहीं चाहते। तो ये सुसाइडल स्टेप था, इग्नोरेंस की वजह से ये चलता रहा। फिर फाइनेंसिंग एक पैरेलल बिजनेस हो गया ट्रेडिशनल ब्रोकर्स के लिए कि अगर आप कोई लिवरेज की पोजीशन उठाते हो investment के लिए, कि आपने देखा कि शॉर्ट टर्म के लिए चार दिन के लिए मैंने अपना पचास हज़ार के बदले डेढ़ दो लाख का माल उठा के रखा है, तो हर दिन उस पर एक छोटा इंटरेस्ट भी चार्ज किए कर सकते हैं कुछ ब्रोकर्स। तो वो उनके लिए एक पैरेलल बिजनेस जैसा हो गया जिसमें फाइनेंसिंग का बिजनेस पैरेलल चल रहा है कि किसी ने भी पोजीशन उठाई है, उसको तो पता भी नहीं है कॉन्ट्रैक्ट नोट में कि उनको इंटरेस्ट चार्ज हुआ कि नहीं हुआ। आदमी अपने नशे में चल रहा है, उसको तो ट्रेडिंग करना है दिन भर, और बगैर कैलकुलेशन के जो आदमी ट्रेडिंग करता है वो सिर्फ बाइंग सेलिंग के जुगाड़ में लगा रहता है, उसको मालूम ही नहीं हो रहा है कि हिसाब क्या बनता है। फिर एम्प्लॉइज़ को टारगेट दिया जाता है, भाई एक अच्छा ब्रोकर हो बुरा ब्रोकर हो, उनके अपने एम्प्लॉइज़ होते हैं, एम्प्लॉइज़ को टारगेट दिया जाता है कि इतना इतना टर्नओवर आपके यहाँ से होने वाला है। तो ऐसे में जब भी क्लाइंट सामने आता है, टारगेट के प्रेशर में वो क्लाइंट को काट देते हैं। कई बार ये वाली स्थिति बनती है, ये आया है एक लाख रुपए के चेक लेके, दस दिन में ही आपने उसका टारगेट पूरा करने के चक्कर में चेक खत्म कर दिया। ये सबसे ज़्यादा होने वाली दुर्घटना है। तो ये सब कारण थे, उसकी वजह से लेवरेज दिया जाता था। अब डिस्काउंट ब्रोकर से जब से आए हैं तब से क्या स्थिति बन गई है कि वो आपको मुश्किल से एक गुना दो गुना का लेवरेज दे रहे हैं, क्योंकि बहुत कम ब्रोकरेज पे वो आपको काम करवा रहे हैं। ब्रोकरेज साल भर का इतना बच जाता है जितना आप नुकसान कर दिया करते थे। और वो आपको लेवरेज इसलिए नहीं दे रहे हैं कि एक बहुत फैला हुआ नेटवर्क है, आपको फिजिकली देखा जाना भी नहीं है और आपका अकाउंट खोल के काम किया जा रहा है। तो उसकी वजह से आ, कम ब्रोकरेज में काम होने की जो फैसिलिटी आई है वो बहुत अच्छी है। तो आप मार्जिन के पीछे मत भागिए, क्योंकि पहले मार्जिन हैंडल करना सीखें। जैसे फ्यूचर एंड ऑप्शन, वो तो कंपलसरीली मार्जिन वाली फैसिलिटी है कि आप आठ लाख रुपए का फ्यूचर एक सवा लाख रुपए का मार्जिन देके कर पा रहे हो। तो शुरू शुरू में क्या था, जितने भी डब्बे वाले थे और दूसरे ब्रोकर्स थे जिनकी प्रैक्टिसेस बहुत अच्छी नहीं थी और लॉन्ग रन में उन्होंने सोचा नहीं, उन्होंने क्या कर रखा है, फ्यूचर में सारा मार्जिन अच्छे से बांट दिया था, जितना चाहे आप उतना खरीद सकते थे, बेच सकते थे। तो लोग आए, लोगों ने सीधा फ्यूचर में ही काम किया। वो फ्यूचर में काम करके एक दिन जादू दिखा दे कोई कि ये देखो दो रुपये ऊपर बिका, आपको पंद्रह हज़ार मिल गए, तो आदमी को क्या समझ में आएगा? वो तो रुकने वाला ही नहीं है। उसको पता लगा दो रुपये में पंद्रह हज़ार मिल गए, मज़ा आ गया। तो उसी वक्त अगर ये ख्याल आ जाता कि दो में पंद्रह हज़ार मिल रहे हैं और अगर दस रुपये चले गए तो मेरा क्या होगा, वही बात समझ आ जानी चाहिए थी कि पिचहत्तर हज़ार रुपये, सेवेंटी फाइव थाउजेंड का लॉस एक दिन में हो सकता है। लेकिन जब तक वो लॉस हुआ नहीं हमको पता नहीं चला। और ब्रोकर्स यहाँ से फ़ोन आते हैं कि सर आपके अकाउंट में काम कर लिया था और आज छः हज़ार रुपये मिल गए। हाँ हाँ देख लो तुम, जैसा तुमको समझ में आए करते रहना। अब वहाँ से तीन चार दिन तक फ़ोन आते रहे, आपने पैसा हाँ भैया आ गया, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। फिर चार पाँच दिन तक फ़ोन नहीं आया। फिर आप कहे कि बोलो अब कितना प्रॉफिट है, बोले सर वो एक पोजीशन फंस गया था आपका, उसमें थोड़ा सा पैसा माइनस। बोले कितना माइनस हो गया? कुछ नहीं सर वो हो जाएगा कवर, अस्सी हज़ार माइनस है। अब आप घबराए हुए हो क्योंकि यहाँ पे हमने रेडीमेड सॉल्यूशन लेने की कोशिश की थी। देखो बिना खुद मरे स्वर्ग नज़र नहीं आ सकता, इसलिए हमेशा ध्यान रखिए कि जो रिजनेबल नहीं है वो प्रोग्रेस मुझे नहीं चाहिए। मुझे वो प्रोग्रेस चाहिए जो लगातार मेंटेन की जा सके, क्योंकि हम बिजनेस कर रहे हैं। एक दिन किसी का एक करोड़ का लॉटरी भी लग जाए तो समाज उस पर भरोसा करके उसके पीछे थोड़ी दौड़ने लगता है।
आपके आसपास की सोसाइटी आपकी काबिलियत, आपकी मैच्योरिटी को देखना चाहती है। आप कितना भी पैसा कमाएं, कम कमाएं, लेकिन आपका तरीका कैसा है वो आपकी बातों में, आपके अप्रोच में झलकता है। तो उसको डेवलप करना ज़रूरी हो जाता है। एफ एंड ओ में बहुत सारे लोग बर्बाद हुए, फिर एक्सचेंज रेगुलेशन लेके आया। तो आज एफ एंड ओ का जब अकाउंट खोलते हैं तो आपका इनकम स्टेटमेंट पहले चाहिए होता है कि हर किसी को फ्यूचर एंड ऑप्शन का लिवरेज नहीं दे रहे हैं, और ऑप्शन में तो लिवरेज है ही नहीं। ऑप्शन में अगर आप ट्रेड करने जा रहे हैं तो आपके पास जितने का ऑप्शन है वो पूरा पूरा पैसा होना ज़रूरी है। अगर अठारह हज़ार रुपये प्रीमियम है और आपके पास सत्रह हज़ार रुपये अवेलेबल है तो भी आपको ऑप्शन का ट्रेड नहीं होगा। जब आप ट्रेड करने जाते हैं तो वहाँ पे तीन अलग अलग ऑप्शन होते हैं। एम I S होता है इंट्राडे के लिए, एन आर एम एल होता है फ्यूचर एंड ऑप्शन की पोजीशन को आप अगर आप कैरी कर रहे हैं, और सी एन सी होता है कैश एंड कैरी, कि आप इक्विटी मार्केट में कैश को कैरी करने वाले हैं, आज खरीद के कल बेचने वाले हैं, तो वो कर सकते हैं। तो आप मार्जिन के चक्कर में ना पड़ें। आपका अधिकतर ध्यान किस बात पे होना चाहिए कि मैं अपनी ही कैपिटल में ट्रेड करूं और जितना मेरे पास पैसा है मैं उसके अस्सी परसेंट में साठ परसेंट में भी ट्रेड करूंगा तो चलेगा, मेरा ही पैसा है, जल्दी कुछ नहीं है, मैं भी यही हूँ, बाजार भी यही है और बाजार में काम कराने वाले भी यही हैं। हमको ज़िंदगी भर इससे कमाना है तो महीने दो महीने की तसल्ली लेने में क्या बुराई है? सोचिए आप, मैं गलत कह रहा हूँ आपसे। तो आप उस बात का ध्यान लें कि मार्जिन तब लेना चाहिए जब इस्तेमाल करना आ जाए, और इस्तेमाल करना आ जाएगा तो आप कभी भी बीस गुना मार्जिन तो नहीं मांग रहे हो, ज़रूरत नहीं होती उसकी। आप संभाल सकते हो, कम मार्जिन में ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हो, और उसी की पूरी ट्रेनिंग हम आपको देते हैं अपने वीडियोस, अपने प्रैक्टिकल ट्रेनिंग कोर्सेज के ज़रिए, जिसमें टेलीफोनिक क्लासेस, वीडियो लेसन्स और आपको प्रैक्टिकल स्ट्रेटेजी बताई जाती है। आप पहले दिन से हमारे साथ ट्रेड करते हैं और अपनी फ़ी का तीन चार गुना रिकवर भी करते हैं ट्रेनिंग के दौरान। और छोटे छोटे ट्रेनिंग प्रोग्राम्स में वीडियो कोर्सेज और बुक्स हैं जिनके साथ में एक सही स्टार्ट आप लेते हैं, उसके बगैर तो बात बननी ही नहीं चाहिए। अगर आप मार्केट के बारे में सोच रहे हैं तो पहले ही दिन से पहला कदम सही उठाइए कि उसके जितने भी बेसिक हैं वो आपको पता होना चाहिए। अगर आप सोचते हैं कि कोई मेरा रिलेटिव, कोई फ्रेंड, कोई ब्रोकर, कोई एडवाइज़र मुझे जानकारी दे देगा, मैं उससे पूछ लूँगा, तो भले आदमी पूछने की अकल भी तो चाहिए। सवाल क्या पूछोगे? अगर आपके पास बेसिक भी नहीं है तो सवाल भी नहीं पूछ पाओगे आप ढंग से। अभी जब लोग हमारे पास ट्रेनिंग लेते हैं, कई बार मैं देखता हूं कि लोग सवाल सही नहीं पूछ पाते, लेकिन हमारा तजुर्बा इतना है कि हम समझ पाते हैं कि ये क्या पूछना चाह रहा है आदमी और पूछ क्या रहे हैं, मालूम पड़ता है, फिर हम उसको सॉल्व करते हैं। हर एक इंसान की वन टू वन ट्रेनिंग होती है, क्योंकि हर एक के हालात अलग है, हर एक का बैकग्राउंड अलग है, हर एक के पास जो टाइम की अवेलेबिलिटी है वो अलग है।
और हर इंसान को उसके हिसाब से ट्रेनिंग मिलनी चाहिए। अब कई बार कुछ लोग कहते हैं कि सर मेरे पास तो टाइम नहीं, मैं तो दस घंटे बिजी रहता हूँ। तो आप दस घंटे बिजी रहते हैं तो कल को क्या इन्फ्लेशन रेट आपको माफ़ कर देगा? अगर एफ डी आपको छः सात परसेंट का रिटर्न दे रही है और महंगाई दर अगर बारह तेरह परसेंट के हिसाब से प्रैक्टिकली चले, थ्योरेटिकली तो बाकी सब चीज़ों की महंगाई दर इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन आपको पता है कि आपके बच्चों की स्कूल की फ़ी हर तीन चार साल में डबल हो सकती है, हॉस्पिटल का बिल तीन चार साल में डबल हो सकता है, शादी का खर्चा डबल हो सकता है। आपको पता है, सारी बातें पता है कि आपका लाइफस्टाइल एक्सपेंसेस पाँच पाँच साल में तीन तीन गुना बढ़ता जा रहा है। तो उसका जवाब कहाँ से देंगे आप? ये नहीं चलेगा कि मुझे दस घंटे में बिजी था इसलिए मैं कैसे करूं, करना तो पड़ेगा ही। तो जिसके पास दस मिनट है वो भी कमा सकता है, जिसके पास मार्केट आवर्स में बिल्कुल टाइम नहीं है वो भी कमा सकता है, और जो एक महीने का एक मिनट है वो भी पैसा बना सकता है यहां से। सवाल ये है क्या आप करना चाहते हैं? क्योंकि ये एक ऐसा परिलोक है जिसके बारे में आप दिन रात सोचते हो, लेकिन एक बार इससे मुलाकात हम करवा रहे हैं आपसे। आप इस मुलाकात के लिए कॉल कीजिए eight three eight one zero two one three four six, seven zero double six zero four five double eight zero. Website W W W speed earning dot in, speed earning dot com. WhatsApp करें हमको और ये जो भी वीडियोस हैं इनको Share कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए इसी वक्त और Like कीजिए, ताकि हम आपको और ज़्यादा वीडियोस दे सकें, इंफॉर्मेशन Share कर सकें। और आपकी फीडबैक चाहिए हमको कि कोई मिसिंग लिंक है जिसके बारे में, कोई टर्मिनोलॉजी है जिसके बारे में आप नहीं जानते, तो आप मेल कीजिए। हम तत्काल बात तो नहीं कर सकते क्योंकि सुबह से शाम तक हम चार्टिंग में, एनालिसिस में, अपनी ट्रेडिंग में और ट्रेनिंग में बिजी हैं लगातार, लेकिन आपका सॉल्यूशन आपको ज़रूर मिल जाएगा आने वाले एक हफ्ते में। और आपके लिए हमने one to one consultation facility available करवाई है कॉल मी फोर करके ऐप में। तो कॉल मी फोर ऐप करके वीडियो लेसन आप देखिए, pankaj jain डाल के आपके पास वो डिटेल आ जाएगी और आप हमसे एक मिनट का कंसल्टेशन किसी भी प्रॉब्लम को लेके कर सकते हैं। Thank you very much, bye.